प्रॉब्लम 43 में एक बॉडी है जो इनिशियली रेस्ट पे मान लो, that means u का टर्म यहाँ पे जीरो हो जाएगा, sliding along a frictionless of height h। Friction तो यहाँ है नहीं बच्चों, तो म्यू का टर्म कितना हो गया, जीरो। और जस्ट कंप्लीट, इंपॉर्टेंट लाइन है ये वर्टिकल सर्कल की, जस्ट कंप्लीट का बेसिक फंडा याद कर लेता हूँ और यहाँ लिख देते हैं अपन जस्ट कंप्लीट। कोई भी सर्कल है, बॉटम पे एक मिनिमम स्पीड चाहिए होती है जो कि होती है रूट में 5gr, अगर अपन ने इसको रेडियस बोला है, ताकि ये जस्ट कंप्लीट वाली कंडीशन से यहां तक पहुंच जाए, फिर तो यहां से आगे आ ही जाएगा। और AB को D बोला है, मतलब ये बच्चों डायामीटर है, हाइट h बतानी है। तो पहले तो अपन फर्स्ट मोशन पढ़ लेते हैं, ठीक है। ये हो जाएगा मैकेनिकल एनर्जी इनिशियल बराबर कितना होगा, मैकेनिकल एनर्जी फाइनल। इनिशियल मतलब इस पर्टिकुलर पॉइंट पे, फाइनल मतलब ए पॉइंट पे। फाइनल हो जाएगी एट ए, और यहां मैं इसको ओ कर देता हूं तो हो जाएगा एट ओ, ठीक है। Mechanical that means kinetic plus potential, तो काइनेटिक तो हो जाएगी जीरो, पोटेंशियल हो जाएगी अपनी mgh। और यहाँ क्या होगा, ये अपना रेफरेंस ले रहा है बच्चा इस जगह से, तो पोटेंशियल यहाँ पे हो जाएगी जीरो और काइनेटिक हो जाएगी 1/2 mv square, ठीक है। मास हटा दो तो जिस स्पीड से नीचे गिरा है ये हो जाएगी रूट के अंदर 2gh। ये इतनी राम कहानी लिखनी नहीं थी अपन को, ये पता होता है हर बच्चे को, जब भी फ्रिक्शन वगैरह नहीं आता है तो डायरेक्ट लिख सकते हैं कि कितना वर्टिकल हाइट डिसेंड किया है। अब बात करते हैं, ये v है तो v must equals v minimum, इस वाले v के, इस सर्कल की बात कर लेते हैं। तो सेकंड कैटेगरी मोशन की आएगी, तो जिस v से नीचे उतरा है ना वही वाला v यहाँ पे रूट के अंदर 5gr के बराबर होना चाहिए। तो लिख देते हैं रूट में 2gh is equals to under root में 5g और ये हो गया r, और रूट भी हटा दो और g भी हटा दो यहाँ से, तो h बन गया बच्चों 5/2 ऑफ r। हालांकि ये भी अपन पता करके आते हैं, डेरिवेशन करते हैं थ्योरी में, तो क्योंकि यहाँ पे r दिया हुआ है d/2 के फॉर्मेट में, तो h आ गया अपना 5/4 ऑफ d, option number 1 अपना सही होगा। आइए आगे देखते हैं।